देखिए अब बात करने जा रहे हैं डायमेंशन के यूजेस के बारे में, ठीक है। एक यहाँ पर आता है principle of homogeneity. Homogeneous liquid आपने पढ़ा होगा, तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्या कहता है, मैं लिख नहीं रहा हूँ, कि जैसे आपने कहा कि, अ, velocity is equal one K G is equal to how many metre, आप कहेंगे क्यों क्या बता रहे हो, mass can not be equal to length. One K G is equal to आपको कुछ ग्राम हो सकता है, तो मास किसके इक्वल होगा, मास के। मास में क्या प्लस कर सकते हो, मास। रिजल्ट आपको क्या मिलेगा, मास। मतलब सेम टाइप की क्वांटिटी आपस में प्लस की जा सकती है, माइनस की जा सकती है, ठीक है। अगर आप किसी बॉडी की वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकंड है, दूसरे की 7 मीटर पर सेकंड है, तो आप वेलोसिटी को कंपेयर कर सकते हो, वेलोसिटी को ऐड कर सकते हो, लेकिन वेलोसिटी में एक्सेलरेशन प्लस नहीं कर सकते आप। तो लॉ ऑफ होमोजेनिटी ये कहती है कि अगर मान लिया कोई क्वांटिटी, दो क्वांटिटी है के और एक्स, दोनों मिलकर के एक नई क्वांटिटी बनी, तो ये सब सेम टाइप की क्वांटिटी होंगी। अगर ये वेलोसिटी है तो ये भी वेलोसिटी होगा, ये भी वेलोसिटी होगा। ये लॉ ऑफ होमोजेनिटी होता है, ठीक है। अब डायमेंशन के यूजेस हैं आपके तीन। <clears throat> आज हम एक यूज बताएंगे और दो यूज कल बताएंगे। इसमें अच्छा, चूंकि ये चैप्टर न्यूमेरिकल का ही है केवल, ठीक है। तो पहला यूज देखिए, यूजेज ऑफ डायमेंशन की बात करने जा रहे हैं। Uses of dimensions, D I M लिखे दे रहे हैं।
पॉइजन रेशियो
हो नई चीज़ है, अब आगे पढ़ाया जाएगा आपको। ये नए नए वर्ड्स आएंगे, वो जब कोई प्रूफ आएगा तो मैं वहाँ बोल दूंगा ये लफड़ा क्या यहाँ पर है। पहला है टू कन्वर्ट यूनिट्स ऑफ, देखो पहला यूज है टू कन्वर्ट, जरा राइटिंग मेरी गंदी है, ठीक है, convert unit of one system to the unit of other system. एक सिस्टम के यूनिट को दूसरे सिस्टम की यूनिट में बदलना, किसकी मदद से, डायमेंशन की मदद से, ठीक है। पहले इसका मतलब समझिएगा, फिर हम बात करते हैं। अगर मैं कहूं कि 1 minute is equal to how many second, तो आप कहेंगे 1 minute is equal to 60 second. भाई आप मिनट को लीटर में थोड़े बदल सकते हैं, टाइम को किस में बदल सकते हैं आप, टाइम में। तो पहली बात जो कन्वर्जन होगा वो unit of one system to unit of other system जरूर है, लेकिन वो सिस्टम होगा वही। अगर एक्सेलरेशन है तो कन्वर्ट होके आपको मिलेगा क्या, वही मिलेगा, ठीक है। तो ये जो 1 है ना, ये पहले सिस्टम की न्यूमेरिकल वैल्यू है, इसको हमने क्या मान लिया, एन वन। मिनट जो है वो पहले सिस्टम की यूनिट है, इसको हमने मान लिया you one. Unit बोले तो डायमेंशन। 60 जो है वो दूसरे सिस्टम की न्यूमेरिकल वैल्यू है, और सेकंड जो है दूसरे सिस्टम की यूनिट है, लेकिन दोनों आपस में इक्वल कर देंगे और अपने आप जो निकालना होगा वो निकल आएगा, जो नॉन चीज होगी, ठीक है। तो ये तो सिस्टम होता है कि कैसे लॉजिकली हम इसको क्वेश्चन को लगाएँगे, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल लिखिए, फिर उसी को बात करते हैं। देखिए, the acceleration due to gravity, the acceleration due to gravity in SI system is 9.8 meter per second square. Acceleration due to gravity in SI system is 9.8 meter per second square. If length is taken into meter into kilometer, if length is taken into kilometer and time into minute, and time into minute, then find the value of g, g कहते हैं ना उसको, g by dimension method. Find the value of g in dimension method, by dimension method, sorry, by dimension method. पहले समझने की कोशिश करें इसको लगाएँगे कैसे, देखो ध्यान से, अभी लिखिएगा नहीं। हमने कहा कि g की वैल्यू क्या है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और कहते हैं हम लेंथ को किसमें नापना चाहते हैं, किलोमीटर में, और टाइम को मिनट में, तो यूनिट क्या बन जाएगी, किलोमीटर पर मिनट स्क्वायर। तो कह रहे हैं ये जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगी ना वो आपको बतानी है क्या होगी। तो जनरली जो छोटे क्लास से हम पढ़ते आ रहे हैं कि भाई मीटर को किलोमीटर में बदलना है तो 1000 से डिवाइड कर दो, सेकेंड को मिनट में बदलना है तो 60 से डिवाइड कर दो, लेकिन हमको डायमेंशन मेथड से करना है, ठीक है। तो ये पहले सिस्टम की न्यूमेरिकल वैल्यू है, ये पहले सिस्टम की यूनिट है, ये दूसरे सिस्टम की है, ये दूसरे सिस्टम की यूनिट है। यूनिट बोले तो डायमेंशन, तो पहले तो आपको डायमेंशन चाहिए किसकी, एक्सेलरेशन की, डायमेंशन तो एक्सेलरेशन की चाहिए ना। तो पहले आप लिखेंगे, ये मैं सॉल्व कर रहा हूं, डायमेंशन ऑफ एक्सेलरेशन। भाई चाहे जिस सिस्टम में आप करें आपको डायमेंशन तो एक ही चाहिए ना, एल टी इनवर्स टू, ठीक है। अब हम पहले सिस्टम में आते हैं, in first system, in first system. ये तरीका है लिखने का कि आप ऐसा इतनी भी थ्योरी मत लिखो कि एग्जामिनर कंफ्यूज हो जाए कि मैथमेटिक्स कहाँ है, और इतना शॉर्ट भी मत करो समझ में आए तुम करके आ रहे हो। देखो पहले सिस्टम की न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है, 9.8 न्यूमेरिकल वैल्यू, केवल हम न्यूमेरिकल की बात कर रहे हैं। और पहले सिस्टम की यूनिट क्या है, एल टी इनवर्स टू। अब देखो दूसरे सिस्टम में भी तो एल टी इनवर्स टू ही आएगी। अगर एक ही, एक क्लास में एक ही नाम के दो लड़के हैं तो क्या किया जाता है, 1 2 मान लिया जाता है, रोहित 1 रोहित 2। तो हम यहाँ क्या मानेंगे, L one T one inverse two. केवल ये इंडिकेशन क्यों दिया गया, क्योंकि सिस्टम चेंज हो रहा है। अच्छा, in second system, सेकेंड system में न्यूमेरिकल वैल्यू हमको मालूम नहीं है और यूनिट क्या होगी, L two T two inverse two, ठीक है। अच्छा, हमारे पास फार्मूला क्या है, we know that, we know that कि N one U one is equal to N two U two. N one बोले तो nine point eight, U one बोले तो L one T one inverse two, N two बोले तो नहीं मालूम, और यू टू बोले तो
L two T two inverse two.
L two T two inverse two. देखो तरीका पकड़ में आ जाएगा तो न्यूमेरिकल टफ नहीं है। अब देखो हमको एन टू निकालना है तो नाइन पॉइंट एट। अब एल वन जब नीचे आएगा तो अपनी सहेली के पास आएगा ना, एल वन टाइम के नीचे थोड़ी आएगा, वो अपने अपने दोस्तों के पास आएगा। तो एल वन किसके नीचे आएगा, एल टू में, और टी वन किसके नीचे आएगा, टी टू के। और इसका पावर कहाँ लिख दें हम, बाहर लिख दें। अब ये आपका चेंज हो गया, आपका काम अब न्यूमेरिकल का ख़त्म। अब थोड़ा दिमाग का केवल अपने आप से क्वेश्चनिंग करने का है, जरा समझिएगा। एल वन क्या है, लेंथ है, लेंथ है ना, लेंथ पहले system की है, और पहले system में लेंथ कितनी थी मीटर में, तो मैंने इसको लिख दिया वन मीटर। एल टू जो लेंथ है वो सेकेंड system की है, और सेकेंड system में आपने लेंथ किसमें माना है, तो हम इसको लिखेंगे वन किलोमीटर। टी वन है वन सेकेंड, टी टू है वन मिनट का इनवर्स टू। अब देखिए रेशियो सॉल्व करने का जो बचपन से हमको नियम बताया गया कि भैया अगर ऊपर रुपया लिखा तो नीचे भी रुपया लिखो, ऊपर पैसा तो नीचे भी पैसा लिखो, तो भाई ऊपर मीटर है तो नीचे भी मीटर लिखो, ऊपर या नीचे किलोमीटर है तो ऊपर भी वो। अब आप ये ना कहिए कि हमको तो किलोमीटर में चेंज करना, वो चेंज हो गया, अब आपको रेशियो सॉल्व करना है केवल। भाई आप कहेंगे हमको तो किलोमीटर में चेंज करना है, तो आप मीटर को किलोमीटर में चेंज करोगे ना, ऐसा कोई नहीं है, वो काम खत्म। अब आपको केवल रेशियो सॉल्व करना है। तो चूंकि बड़े को छोटे में कन्वर्ट करना आसान है, तो इसको लिखा वन मीटर, इसको लिखा हमने थाउजेंड मीटर, इसको लिखा वन सेकेंड अपान सिक्सटी सेकेंड। राइटिंग बड़ा गंदी है, इनवर्स टू हो गया, समझ में आई बात। यहाँ तक नोट करिए, एक मिनट यहीं पर आते हैं, यहाँ पे आइए, N two is equal to, अब देखो मीटर अपान मीटर तो यूनिट कैंसिल हो गया, तो ये कैलकुलेट हो क्या आएगा, nine point eight into one upon thousand into sixty into sixty, ये दो जीरो कैंसिल हो गए। अब ये नाइन पॉइंट एट इंटू दो पंची दस काहे काट, ठीक है, दो तीन छः, छत्रू का अठारह बटे पाँच, इसको जरा कैलकुलेट करो कितनी वैल्यू आएगी, मल्टीप्लाई डिवाइड करके अपने आप। तो देखिए इसकी वैल्यू आएगी thirty five point two eight. चूंकि आपका जी की वैल्यू डेसिमल के एक प्लेस तक है तो इसको भी डेसिमल के एक प्लेस लिख दो तो आएगा thirty five point three kilometre पर मिनट स्क्वायर। अब आप कहेंगे मूर्खता वाली बात है, हम डायरेक्ट कर देते, मल्टीप्लाई डिवाइड यहाँ पहुंच जाते, भाई मीटर पर सेकेंड था तो मीटर को करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड करते और नीचे सेकेंड था ऊपर सिक्सटी इंटू सिक्सटी कर देते। लेकिन तो आप छोटे थे ना, अभी आप बड़े हो गए तो बड़ा बड़ा करेंगे। नोट करिए इसको, कंप्लीट करिए। अब देखिए एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। क्या एग्जाम्पल ले रहे हैं देखिए ध्यान से। हमने कहा कि किसी बॉडी की जो velocity of a body is 36 kilometre per hour, किसी बॉडी की जो वेलोसिटी है वो 36 किलोमीटर पर आवर है, express into SI system, express into SI system. तो एसआई सिस्टम मतलब मीटर पर सेकेंड में करना है। एसआई को क्या कहते हैं? सिस्टम डी इंटरनेशनल ये कहा जाता है, ठीक है। अब देखो क्या तरीका होता है। देखो आप चाहे एसआई सिस्टम के करो चाहे इंस्पेक्टर सिस्टम में करो, रहेगा तो स्पीड ही ना, वेलोसिटी ही ना, तो आपको डायमेंशन किसकी चाहिए?
स्पीड या वेलोसिटी
यानी कि आपको पहले डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी चाहिए, डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी, वेलोसिटी की डायमेंशन चाहिए, तो वो क्या होती है? एल टी इनवर्स वन, ठीक है। अब अगर हम जो पहले सिस्टम में आते हैं तो पहले सिस्टम की न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी है? 36 है, और पहले सिस्टम की यूनिट कितनी है? L one T one inverse one, यही तो है ना। दूसरे सिस्टम की वैल्यू कितनी है पता नहीं, और यू टू कितना है? L two T two inverse one. अब हम जानते हैं, we know that, we know that कि N one U one is equal to N two two, we know that या I know that.
अब वी का कंफर्म नहीं है, आई कंफर्म।
वी होता है यू एन एग्जामिनर, भाई आप जो लिख रहे हो किसके लिए लिख रहे हो? एग्जामिनर के लिए। तो वी का मतलब होता है आप स्टूडेंट और टीचर, उसके लिए वी लिखा जाता है। एन वन कितना यहाँ पर है? एन वन है थर्टी सिक्स, यू वन है L one T one inverse one, N two कितना है पता नहीं, यू टू क्या है? L two T two inverse one. अब जो चूंकि एन टू निकालना है, इधर थर्टी सिक्स है, एल वन के नीचे कौन आएगा? एल टू, और टी वन नीचे कौन आएगा? टी टू, और इनवर्स वन बाहर कर दिया। अब ये काम खत्म, आपका कन्वर्जन का काम खत्म, ये प्रोसेस खत्म। अब आपका दिमाग चलेगा। एल वन क्या है? पहले सिस्टम की लेंथ किसमें दी हुई थी? किलोमीटर, तो वन किलोमीटर, ठीक है। एल टू क्या है? वन मीटर, टी वन क्या है? वन आवर, और टी टू क्या है? वन सेकेंड का इनवर्स। चूंकि रेशियो सॉल्व करने का तरीका वही होता है कि भाई सिस्टम, इसको यहाँ तक इधर देखते हैं, तो राइटिंग गंदी इसलिए बड़ा बड़ा लिखते हैं जिससे कि थोड़ा साफ साफ लिखे। थर्टी सिक्स, ये क्या हो जाएगा? One thousand metre, one thousand metre upon one metre, और वन आवर में कितने सेकेंड होते हैं?
सिक्सटी।
छत्तीस सौ सेकेंड होते हैं। डायरेक्ट लिख दो ना, छत्तीस सौ सेकेंड अपान वन सेकेंड का इनवर्स, ये तो आएगा। अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, छत्तीस वन थाउजेंड ये कर दो और ये वैल्यू क्या हो जाएगी, पलट जाएगी छत्तीस सौ, ये छत्तीस से कटेगा कितना आएगा सौ, और सौ से कटेगा कितना आएगा दस, काहे में बदल गया है दस मीटर पर सेकेंड। अब इसको हम बाद में क्रॉस चेक कर सकते हैं कि आप जानते हैं कि किलोमीटर पर आवर को बदलने के लिए क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं ना, तो अठारह दूनी छत्तीस, वैल्यू क्या आनी चाहिए दस, तो चेक कर किया जा सकता है। तो ये तरीका होता है किसी एक सिस्टम की यूनिट को डायमेंशन मेथड से दूसरे सिस्टम की यूनिट में कन्वर्ट करना। ठीक है, नोट करिए इसको।